कोरोना संक्रमन के बढ़ते प्रकोप के चलते देश भर में 3 मई तक लोगडाउन 2 लागू है ऐसे में कोचिंग संस्तानों में पढ़ने गए विद्यार्थी कोटा में फंस गए जिनकी मुख्यमंत्री अशोग गैलोत ने के निर्देश के बाद करोली जिले के 156 विद्यार्थियों की वापसी होगी जिसके लिए प्रशासन ने तैयारियां शुरू कर दी है जिला कलेक्टर ने बताया कि अगर किसी बच्चे में कोरोना संक्रमन के लक्षन दिखते हैं तो उसके लिए क्वारंटाइन की विवस्था की गई है